फीफा वर्ल्ड कप में भारतीय महिला अंडर 17 जो है खेल रही थी, लेकिन खेल के दौरान जो है सभी मैचों से वो बाहर हो चुकी है। आज झारखंड की छः लड़कियाँ उसमें शामिल थी। ये एक विडंबना वाली बात है कि भारत की जो टीमें लगातार जो प्रदर्शन अच्छा करने का जो सबूत पेश कर रही थी, लेकिन वो इस तरह से वो नाकामयाब हो गई और महिला टीम जो है वो बाहर हो गई। इस पर पूरी तरह से बातचीत करने के लिए हमारे साथ तैयार है हमारे वरिष्ठ सहयोगी रंजीत कुमार। रंजीत जी, ये बताइए कि कितना विडंबना वाली बात है कि इस तरह के मैच जो है कभी कभार होते हैं, मौका मिलता है, लेकिन हार का सामना करना पड़ता है।
देखिए तो झारखंड की जो छः बेटियाँ जो टीम में शामिल थी और साथ ही जो अन्य भी दो जो देश के हिस्से से जो खिलाड़ी शामिल थे, पहले तो उन सभी को सैल्यूट हमारी तरफ से कि उन्होंने अपने मेहनत से अंडर सेवनटीन वर्ल्ड कप में टीम को उन्होंने पहुंचाया। और दूसरी सबसे जो महत्वपूर्ण बात है, जो झारखंड की जो हमारी छः लड़कियों की बात है, तो कितना अभाव से वो लोग खेल रहे थे। अगर उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि को आप देखेंगे तो खाने के लिए भी उनके पास साधन नहीं है, ट्रेनिंग का साधन नहीं है उसके पास। और यहाँ तक कि जब वो खेल रही थी भुवनेश्वर में तो उनके परिवार वालों के पास भी इतना संसाधन नहीं था कि वो अपने बेटियों का मैच देखने के लिए यहाँ से भुवनेश्वर तक जा सके। फिर भी तमाम अभावों के बावजूद बावजूद भी वो अगर भारतीय टीम में सेलेक्टेड होती है और बड़े बड़े टीम ब्राज़ील जैसे टीम के साथ अगर वो मैच खेलती है तो ये एक बहुत बड़ी बात है। लेकिन जहाँ तक ये बात है कि हार जाने का, तो हारना इसलिए है क्योंकि हमारे यहाँ जो खेल प्रशासक है और यहाँ जो सरकार जो यहाँ जो सुविधाएँ हैं, सिर्फ अगर ये पता चल गया कि अंडर सेवनटीन टीम में झारखंड की लड़कियों का सिलेक्शन हो गया है तो मुख्यमंत्री की तरफ से, विपक्ष की पार्टियों की तरफ से, नेताओं की तरफ से ट्विटर पे संदेश आ गया कि बधाई। सिर्फ इसको बधाई देने से तो नहीं होगा ना, आपको देखना होगा कि उनके लिए जो तमाम सुविधाएं जो अन्य देशों में हैं जो खिलाड़ियों के लिए, वो आप उनको उपलब्ध करवा पा रहे हैं कि नहीं करवा पा रहे हैं। एक नया ट्रेंड है कि खिलाड़ियों के लिए सुविधाएं आपको नहीं देना है, सिर्फ ट्विटर पे या फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे उसको पोस्ट करके अपना कह लेना कि मेरा काम पूरा हो गया है। इसलिए इसमें खिलाड़ियों की कहीं कोई गलती नहीं है, जो सारा जो दोष है वो हमारे सरकार का, हमारे व्यवस्था का और जो टीम जो खेल के एसोसिएशन है उस पर जाता है।
लेकिन जब हार का सामना करना पड़ता है तो सबसे पहले जो है खिलाड़ियों पे ही जाता है कि खिलाड़ी कहीं ना कहीं उनमें खेल की जो भावना है, टीम भावना है, उसमें कमी थी, कई तरह की कमियों को गिनाया जाता है। लेकिन आप जो है प्रशासक और सरकार को आप कटघरे में खड़ा कर रहे हैं, ये कैसे?
देखिए, सरकार और प्रशासक को कटघरे में खड़ना खड़ा करना ही होगा, क्योंकि अगर टीम हमारी टीम ब्राज़ील से खेल रही है, ऑस्ट्रेलिया से खेल रही है, मोरक्को जैसे टीम से खेल रही है, तो उनके पास जो मैदान है जो ट्रेनिंग करने के लिए, क्या आपके पास है?
Jharkhand में अगर आप देखिएगा तो खेल के मैदान अगर रांची में ही आप देखेंगे तो खेल के मैदान लगातार गायब होते जा रहे हैं। अपने आप गली मोहल्लों में भी नज़र डालेंगे तो जहाँ पहले खेल का मैदान था उस मैदान को और आपको राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक बनाना था, लेकिन ज़मीन माफियाओं और ज़मीन दलालों के और जो जिन्हें सत्ता का संरक्षण प्राप्त है उन लोगों के प्रयास से वो मैदान को भी या तो उसके जगह पे बड़े बड़े अपार्टमेंट खड़े हो गए हैं या उनको बाउंड्री वाल करके घेर दिया गया है। और ये जो जा रहे सभी जो ज़मीन माफिया हैं, जो ज़मीन दलाल हैं, उन पर अगर देखेंगे तो उनकी गाड़ियों पर किसी न किसी पार्टी का झंडा स्टिकर आपको दिखा मिलेगा। तो इससे क्या लग रहा है कि उनको भी राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है। जब खेल का मैदान ही नहीं है तो खिलाड़ी कैसे निकलेगा? अगर कोई खिलाड़ी अपने प्रतिभा के बल पर निकल भी गया है तो वो खेलेगा कैसे? उस ट्रेनिंग ट्रेनिंग कहाँ लेगा? जब अंतर्राष्ट्रीय मैच में आप जाते हैं तो जो विपक्षी टीम है, जो यूरोपियन टीम जो है या ब्राज़ील की टीम है, तो उनके पास जो सुविधा है वो हमारे खिलाड़ियों के पास नहीं है। यहाँ तक कि उन लोगों के पास जो प्रॉपर ट्रेनिंग है वो भी हमारे खिलाड़ियों को उपलब्ध नहीं है। उनका प्रॉपर डाइट है, डाइटिशियन है, पैसे की कोई कमी नहीं है, सरकार के द्वारा उनको सहयोग मिल रहा है, पैसे का कमी यहाँ भी नहीं है। लेकिन यहाँ खिलाड़ी क्या खा रहा है, मार भात खा खा के खेल रहा है। तो अगर आप कितना भी प्रतिभाशाली क्यों ना हो, लेकिन अगर आपको संसाधन नहीं मिलेगा, आपके पास वो सुविधा आपको उपलब्ध नहीं कराया जाएगा, आप लड़ने के लिए जाइएगा और आपके पास हथियार उपलब्ध नहीं है, आप कितने भी अच्छे योद्धा क्यों नहीं हो, लेकिन आप उसमें वहाँ जाके आप विजय नहीं प्राप्त कर सकते हैं। तो इस, इस और सरकार को देखना होगा।
देखिए, बहुत अच्छा ये प्रश्न खड़ा किए हैं कि अगर संसाधन की कमी हो तो वो संसाधन की कमी के कारण जो है हर चीज़ प्रभावित होता है। कहीं ना कहीं खेल जो है इससे प्रभावित हो रहा है। हम जिस मैदान में यहाँ खड़े हैं ये हरमू का मैदान है, हरमू ग्राउंड इसको बोलते हैं, हरमू चौक का मैदान। ये मैदान की स्थिति आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बच्चे लोग यहाँ पर आके प्रैक्टिस करते हैं और यहाँ पर से आके कई बच्चे यहाँ आकर रणजी ट्रॉफी और बड़े-बड़े खेल जो है यहाँ से खेल चुके हैं। तो संसाधन की कमी के कारण जो है खेल प्रभावित होते हैं। हम फुटबॉल की बात नहीं करते, हम हॉकी की बात करेंगे और अन्य खेलों की बात करें तो वहाँ पर भी जो है संसाधन की घोर कमी पाई जाती है, जिससे खेल प्रभावित होता है। और खेल प्रभावित होने के कारण जो है झारखंड के बेटे और बेटियाँ जो अपना नाम विश्व पटल पर ऊंचा रखना चाहते हैं वो नहीं कर पाते हैं, वो नीचे तबके के रह जाते हैं और उनका नाम जो है कहीं ना कहीं ओझल हो जाता है। तो ये सबसे बड़ा सवाल खड़ा करता है कि इसको सुधार किया जाए, संसाधन की जो घोर कमी है उस पर सुधार किया जाए, तभी झारखंड के बेटे और बेटियां खेल के क्षेत्र में अव्वल साबित हो सकते हैं।